तो चलिए मुद्दे प्यारते एक फिर्टी सेंटेज देखते हैं उसे पढ़ना पढ़ रहा है अब हम जानेगे इसके फॉर्मूले के बारे इसके असर्टिब की जो फॉर्मूला है वो है नेगेटिब के लिए और आप ही चीज हमेशा याल रहेंगे के इंटरोगेटिब सेंटेज और इंटरोगेटिब नेगेटिब सेंटेज में कोश्यन मार देना मैंड़ेटरी होता है तो इंटरोगेटिब नेगेटिब सेंटेज के जो फॉर्मूला होता है वो है अब मैं आपको बता रहा हूँ कुछ sentences उसे पढ़ना पढ़ रहा है तुहें हसना पढ़ रहा है मुझे जाना पढ़ रहा है हम लोगों को दौडना पढ़ रहा है we are having to run तुम्हें पढ़ना नहीं पढ़ रहा है you are not having to read उसे देखना नहीं पढ़ रहा है he is not having to watch क्या मुझे ये सेना पढ़ रहा है am I having to be in this क्या तुम्हें रोना पढ़ रहा है are you having to whip क्या उन्हों लोगों को समझना नहीं पढ़ रहा है are they not having to understand क्या उसे पीना नहीं पड़ रहा है is he not having to drink अब कुछ और से इस भी देखते हैं जिसको आपको समझने के जरू थे लेकर उससे पहले में आपको बताना चाहूंगा कि अगर आप आपको की यूस के बारे में जाना चाहते हैं और आपको की यूस के बारे में जाना चाहते हैं तो उस तरह की वीडियो मैंने अपने पहले ही बना दी हैं तो आप उस वीडियो को मेरी डिस्क्रिप्शन में या आई मुटन में क्लिक करके देख सकते हैं तो चलिए मैं आपको आगे बताता हूं हम लोगों को परिशारी छेलना पड़ रहा है अब इसे बनानी के लिए we are having to face difficulties जिया we are having to face difficulties बिना बात का सुनना पड़ रहा है आप जानते हैं इस तरह के sentences बहुत यूज होते हैं बिना बात का सुनना पड़ रहा है we are having to listen without any reason दिमाग लगनाना पड़ रहा है I am having to apply my mind I am having to apply my mind उनको खाना पड़ रहा है मुझे किर्केट खेलना पड़ रहा है तुम्हें exam देना पड़ रहा है हम लोगों को vote देना पड़ रहा है अब दोस्तों जो मैंने भी आपको यह सारे sentences बताये हैं मैं चाता हूँ आप इससे मुझे घर से करके comment box पे बताये और आपको इस तरह क अगर आपको प्रसंद आई हो ता प्लीज जिससे लाइक करें शेर करें सब्सक्राइब करें और कवेट करें थैंक यू फॉर मॉश्यूर्ट